फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं Kamal Nandlal का राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय, राशि अनुसार ही आपका लकी नंबर और लकी कलर भी पंचांग बताएंगे, दिशाशूल की जानकारी देंगे, साथ साथ आपको ये भी बताएंगे सभी राशि वाले क्या करें और क्या ना करें। और प्रोग्राम के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके लाइफ की किसी खास प्रॉब्लम को बस आसानी से दूर कर देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं Kamal Nandlal के राशिफल की पंचांग के साथ में। तो दिन है रविवार का, तारीख है 22 सितंबर 2024, अश्विन कृष्ण पंचमी पर चंद्रमा वृष राशि और कृतिका नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक यानी कि लकी नंबर रहेगा थ्री, लकी कलर रहेगा येलो, लकी डायरेक्शन जो रहेगी वो रहेगी नॉर्थ ईस्ट। राहु काल रहेगा शाम को चार छियालीस से लेकर के शाम को छः बजकर सत्रह मिनट तक दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा। सुबह ग्यारह बजकर उनपचास मिनट से लेके मध्यान्ह अपराह्न काल में शाम को तीन बजकर बावन मिनट तक। विशेष क्या है, पंचमी का श्राद्ध है, इसे कुंवारा पंचमी कहते हैं। और ये इस दिन अश्विन कार्तिका दीपम पर्व भी है, देवादिदेव महादेव का और पितृगण का विशेष दिन है। और ऐसे में हमारा जो विशेष उपाय है वो भी पितृगण और देवादिदेव महादेव से जुड़ा हुआ है। बताएंगे आपको कैसे देवादिदेव महादेव की कृपा से रोगों से मुक्ति मिलेगी, पितृगण की कृपा से रोग दूर होंगे। उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखिएगा। शुरुआत करते हैं और लेकिन उससे पहले आपको ये बता दूं कि जो दिशाशूल है वो पश्चिम दिशा में रहेगा, इसलिए पश्चिम दिशा के ट्रैवल करने से बचें। अगर यात्रा करना ज़रूरी हो तो थोड़ा सा घी से बना कुछ मीठा खाकर यात्रा करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं Kamal Nandlal के राशिफल की। पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में मेष राशि वालों, रुके हुए धन की प्राप्ति होगी, आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, करियर में अच्छे आज अच्छी खबर मिलेगी, खास पारिवारिक काम पूरे होंगे, कामकाज को टालने से बचें। उपाय ये करें कि नाभि पर लाल चंदन लगाएं, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे, घरेलू कामकाज से परिजन खुश रहेंगे, आर्थिक मामलों में जोखिम उठाने से बचें, सेहत पर ध्यान दें, ग्रह क्लेश से परेशान रहेंगे, दाम्पत्य में मधुरता बढ़ेगी। उपाय ये करें कि दैनिक पूजा पाठ में लाल फूल चढ़ाएं, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। तीसरी राशि मिथुन यानी जमुना की बात करेंगे, नए कारोबारी मौके मिलेंगे, अनुभवी लोगों की सलाह से लाभ होगा, घरेलू कामकाज में भागदौड़ रहेगी, छात्र पढ़ाई लिखाई में सफल रहेंगे, दाम्पत्य सुखी रहेगा। उपाय ये करेंगे घर की पूर्व दिशा में दीपक जलाएं, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे, आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, पुराने दोस्तों से मिलकर खुशी होगी, घरेलू कामकाज सफल रहेंगे, घरेलू जीवन सुखी रहेगा, परिजनों के के साथ में डिनर करने बाहर जाएंगे। उपाय ये करेंगे लाल पेन से धन लिखकर जेब में रखें, शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी, तरक्की के मार्ग खुलेंगे, छात्र प्रतियोगिता में सफल रहेंगे, कामकाज में परिजन सहयोग देंगे, घरेलू जीवन सुखी रहेगा। उपाय ये करेंगे, अजवाइन का सेवन करें, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। छठी राशि कन्या यानी वर्गों की बात करेंगे। आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, सेहत पर ध्यान दें, कारोबार में परेशानी आएंगी, कामकाज का बोझ कुछ कम होगा, सामाजिक कार्यक्रम में भाग लेंगे। उपाय ये करें कि तांबे के लोटे से सूर्य को अर्घ दें, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की बात करेंगे। रिश्ते मधुर रहेंगे, आर्थिक पक्ष में सुधार आएगा, घरेलू कामकाज आसानी से निपटेंगे, कारोबारी यात्राएं सफल रहेगी, जीवन साथी से कोई खुशखबरी मिलेगी। उपाय ये करें कि पर्स में गेहूं के दाने रखें, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। नए कामकाज में रुचि लेंगे, अचानक व्यापार में लाभ होगा, आर्थिक मामलों में जोखिम उठाने से बचें, सेहत पर ध्यान दें, शाम परिजनों के साथ में बिता पाएंगे। उपाय ये करेंगे लाल फूल गंदे नाले में बहा दें, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। नवी राशि धनु यानी सेजिटेरियस की बात करेंगे। जीवन साथी की मदद से कामकाज पूरे होंगे, जिम्मेदारियां सही तरीके से निभा पाएंगे, निवेश से लाभ की संभावना है, राजनीति में प्रभाव बढ़ेगा, अपने शत्रुओं से थोड़ा सा सतर्क रहें। उपाय ये करें कि कलाई पर लाल धागा बांधें, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। रिश्तों में मधुरता रहेगी, घरेलू जीवन सुखी रहेगा, कार्यक्षेत्र में तरक्की मिलने के योग हैं, काम इच्छा अनुसार पूरे होंगे, कारोबारी कामकाज में तारीफ मिलेगी। उपाय ये करेंगे धार्मिक चित्र के निमित्त गुलाब की अगरबत्ती जलाएं, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। संपत्ति के मामले सफल रहेंगे, कामकाज निपटाने में ज़्यादा वक्त लगेगा, मन में कुछ उलझन रहेगी, क्रोध पर काबू रखें, घरेलू माहौल खुशनुमा रहेगा। उपाय यह करें कि चुटकी भर रोली जल प्रवाह करें, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। कारोबारी निवेश से लाभ होगा, धन लाभ के योग हैं, परिजन प्रसन्न रहेंगे, पारिवारिक तनाव मिटेगा, मित्र की मदद से कामकाज में सफल रहेंगे। उपाय ये करें कि किसी गरीब महिला को तांबे का बर्तन दान करें, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। तो दोस्तों अब समय है ये जानने का कि सभी राशि वाले क्या करें और क्या ना करें। सबसे पहले बात करेंगे सफलता पाने के लिए क्या करें। देखिए खास श्राद्ध है ये, इसे कुंवारा पंचमी का श्राद्ध कहते हैं, पंचमी का श्राद्ध कहते हैं। इस दिन उन लोगों के प्रति श्राद्ध किया जाता है जिनकी मृत्यु पंचमी तिथि पे होती है, अथवा उन लोगों का श्राद्ध किया जाता है जो कुंवारे इस दुनिया से चले जाते हैं, इसे कुंवारा पंचमी कहते हैं। ऐसे में खास दिन क्या है, इस दिन कार्तिकेय दीपम पर्व है, यानी कि कृतिका नक्षत्र, सूर्य का नक्षत्र कृतिका है, बड़ा अति विशिष्ट ये नक्षत्र माना जाता है। और इसका पूरा का पूरा संबंध जो होता है ये होता है अग्नि से, दीपक से। तो क्या करें आप ये जानते हैं कि सफलता पाने के लिए सभी राशि वाले क्या करें। तो देखिए ये खास दिन है शिवलिंग के पूजन का भी, तो शिवलिंग का पूजन करें और पितृगण का पूजन करें, शिवलिंग पर शहद चढ़ाएं, पितृ के निमित्त विप्र को गेहूं दान करें, शिवलिंग के निमित्त और पितृगण के निमित्त तेल का दीपक जलाएं।
तांबे के लोटे से सूर्य को अर्घ दें। तांबा, गेहूं, दवाई, शहद खरीदना शुभ रहेगा। पीले कपड़े पहनना शुभ रहेगा। गुल्लर का पेड़ लगाना शुभ रहेगा। ईशान दिशा की यात्रा शुभ रहेगी। अब जान लेते हैं असफलता से बचने के लिए क्या न करें। तो देखिए, गुस्सा ना करें, मिर्च मसालेदार वाला खाना ना खाएं, मांस मदिरा का सेवन ना करें, काले कपड़े ना पहने, संतान के अनदेखी ना करें, खट्टी वस्तुओं का दान और उपयोग ना करें। इस दिन इमली, नींबू इस तरह की चीज़ें श्राद्ध में या अचार, इसका वर्जना कही गई है। मिट्टी खोदने का काम ना करें और पश्चिम दिशा की यात्रा ना करें। तो दोस्तों, अब समय है आज के स्पेशल उपाय का, वो स्पेशल उपाय जो रोगों से मुक्ति दिलवाएगा। खास दिन है, कार्तिका दीपम का दिन है, कुंवारा पंचमी का दिन है। ऐसे में पितृगण और शिवलिंग का पूजन करें और रोगों से मुक्ति पाने के लिए शिव मंत्र जपते हुए पितृगण के निमित्त अलसी के तेल का दीपक जलाएं दक्षिण दिशा में और विशेष मंत्र का जाप करें। शिव मंत्र, मंत्र है ओम आलोकाय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, रोगों से निश्चित मुक्ति मिलेगी। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।